हेलो फ्रेंट्स एंड मैं स्टूडेंट्स अभी जो एक्सोसाइज आपको सिखाई जाएंगे वन से टैन तक है इन एक्सोस में कंप्लेटली आपको काफी हद तक सिखाने की कोशिश की गई है इसमें जितने भी टेबल्स हैं वो हमारे डिजाइनिंग से इसके अंदर आप अ सब्सक्राइब और गत्सक्राइब करें डिया चाहिए अगर आपको प्राक्टिकल की अच्छी से नोलेज होने चाहिए क्ल जितना चिज़ आपका बेस ऑफा स्ट्रों गहां उतना अच्छी सावग कर पाएंगे अगर आप मिल्ट में से कहीं अगर अगर देख रहे हैं तो आप स्टार्ट इस सावी है और और अगर आप था किया किया है तो जितने भी विडियो है बहुत ही स्टार्टिंग देखेंगे तब भी फायदा है अधर्वाइस कोई इसका यूज नहीं है क्योंकि आप देखके रफ्री आगे कर देते हैं उसका प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब भी को यूज नहीं है तो जितना देख रहे हैं आप अच्छे से प्रैक्टिस करिए ताकि आपकी नॉलेज़ गेन हो और हरे चीज के नोट्स म यह हमें हमारी कंप्योटर स्क्रीन आज हम आपको बताएंगे एक्सराइज 7 प्रिवेस एक्सराइज हमने 1,2,3,4,5 करा दी थी 5,6 प्रिवेस वीडियो में हमने करा दी थी और अभी हम एक्सराइज 7 कराएंगे इसके अंदर यह थोड़ा सैंपल दियावा टेबल का इसके एकरडिंगली कुछ हमने यहाँ पर कोस्टेंस रेडी करें यह 8 कोस्टेंस हैं तो इनको कोस्टेंस को हम ट्राइ करते हैं सबसे पहले है फाइंड क्रेड इसमें मेड वन मीटरम वन मीटरम टू और फाइनल प्रोजेक्ट फाइनल इस चार्ज जो को एड़ किया गया है यह यहाँ इन चारों को चीक है तो इसमें सिंपल सम का फॉर्मोला है सम के फॉर्मूले में आपको पहले ही बताया था ऑल्ट इस इकर उसे सम आएगा बट यह आई डी को भी ऐज़े इन नंबर्स में मैच कर रहा है तो हमें स्रिफ इन का लेना है मिट बन से लेकर और फाइनल तक ऐसे माउस को ड्राग करेंगे आपका अंसर निकल जाएगा बाकी अंसर आप यहां पर इस पर राइट क्लिक करेंगे और यहां पर रिनेम देंगे और इसका नाम हम रख सकते ग्रेड ठीक है जैसा इसने बताये ग्रेड ग्रेड्स वापस हम आते है अपने स्क्रीन पर यूज ऑटो फोर्मट एज शोई इन दे टेवल यह जो टेबल में शो किया गया है इसी के अकरडिंगली आपको फोर्मेट सेट करना है फोर्मेट सेट बहुत इजली हो जाएगा बेस कलर आप चूज करके यहां से ले सकते है और जो इ वह भी हमें डालनी पड़ते है और ऑटोमेटिकली बाइडिफर्ट ब्लैक देखाता है वाइट लाने के लिए सेलेक्ट किजिए इसके अंदर मोर सेटिंग्स में जाये एडारेक्ली हां से भी कर सकते है फिर उसको जैसे भी यह उप्शिन जूस करेंगी यहां से कर सकते है यह से भी बाइट मोर में एक सारे प्रोपवर्रिस ओटमैटिकली जाती है देखे उन पर घाल गया इस को चेंज कर सकते है छोड्यागवाट चाहते है next one is find the status if grade is greater than 80 and then distinct and otherwise fulfill यह आपको यह वाला निकालना है it is based on the grade ठीक है तो grade के लिए अगर दो statement आ रहे है तो obviously आपका इफ लगेगा is equal to if bracket आपका बनाएंगे tap के साथ में this one is greater than is equal to 80 क्योंकि इसमें पुरा statement is greater than is equal to के साथ लिया है ठीक है उसके बाद इसमें लगा हुए है distinct and fulfilled तो हम यहाँ पर लिखेंगे जो भी इसमें मैंशन किया गया है ठीक है तो इसके नदर जो हम next one है क्योंकि formula जब आप अप्लाई करते हैं तो इसके यहाँ पर यह जरूर करिए इससे क्या होगा कि आपका जो है पूरा bracket open close प्रोपरली वर्क करेगा next is fulfill ठीक है यह देखें ब्रैकेट बन नाव एंटर अभी चेक करेगा कि यह टी और इसके ग्रेटी से ग्रेटर दन है तो distinct show कर दिया इसको हम डवल क्लिक करते हैं तो answer आपका show कर देता है यह टी से का मैं दोना ठीक है त आपका first column है कि के final और grade यहां पर दो कोलम continuity में दिखा रहे है तो अलग अलग कोलम से अगर आपको select करने हैं इसके लिए क्या करिए first select करिए और फिर control प्रेस करना keyboard से उसको छोड़ना नहीं है और final और grade select करके फिर आप इसको mouse को भी छोड़िये और control को भी छोड़िये फिर आपका mouse जाएगा insert में insert में हमें जो कॉलम वे में करना है वो यहां से रह सकते हैं ठीके अब का बन के दिखा रहा है 3D लेना है 3D ले सकते है इस टैप से अगर इसके अंदर full dp जाएंगे तो अंदर के बाकी options दिखा देगा और यह सारे options भी उपर वाले इसी चार्ट से र लेबलिंग होती है इसमें यह वाला ठीक है देखिए उपर आपका लेबलिंग दिखा रहा है कि किस टाइम पर कोंसे आपकी value शो कर रहा है second वाले भी लगा देते हैं लेबलिंग यह आपका यह देखिए ठीक है तो इसका data देखिए यह वाला यहां पर इसको match कर जाए के लिए यह सुमन वाला जोती वाला जो है यह वाला यह इसके लिए ठीक है अच्छा नेक्स्ट कोश्चन है चेंज चार्ट कलर एंड वर्टिकुलरली चार्ट का कलर हम चेंज करके देखते हैं इसमें दो कोश्चन है और दूसरा है कि इसका जो जीरो हंडेर्ड है इसके इंटरवेल 20 चाहिए इसका इंटरवेल कितना है आपका 10 20 30 10 10 इंटरवेल है चार्ट का कलर चेंज करना है यहां है अपे राइट क्लिक करके इसके अंदर यहां से डीप लीप सेटिंग कर सकते हो यह देखिए जो भी चंजिस करना है यहां से जाएगा, feeling color वग्यार, solid shade वग्यार है, वो सारा जाएगा, जो भी options करते हैं यह दिखे, आपके आपके सारे show करता है, अब क्लिक करिए, उसको automatically जीजे समाझ में आने शूरू हो जाएंगी, किस तरीके से work करता है, तो इस तरीके से आप इसको try का सकते हैं, interval बोले है 10 10 का gap है यहां पर right click करिये और इसमें होता आपका format access last one यह देखिए last one ठीक है इसमें क्लिक करिये यह option show कर रहा है जहां आपका यह 10 type होगा यह अपका maximum है 0 minimum है 90 की जएका 100 भी डाल सकते है 90 इसले लिया इसने क्योंकि इसको इस रेंज के बीच में maximum value ही यही तक ने लिया है इसको 20 करते है जैसे हम यह आपर आते है यह देखिए यह आपका 0, 20, 4, 60, 80, 100 इसके अकरिंग यह आपका यह data interval चेंज राते है प्रिजदा है इस वाली जो हैडिंग इसको अगर हम बहुत ज्यादा डेटा है उसको स्कॉल करते तो हमें अगर आप चाहते यह वाली चीज पूरा पर ली हमेशा यहां पर दिखती रहे तो हम क्या करते हैं करसर 3 से नीचे रखेंगे 4 पर ठीक है और यहां जाएंगे आप डेटा में अप जाएंगे यह मैंने प्रिवेस वीडियो में बताया हुआ है डेटा में जाएंगे प्रिवे करचर कर दो किते हैं आप डिकरें अर्शामी थ क्या ह scriptures नीची रखेंगे तो फेलिए से फ्रिस्त AC करेंगेक करेंगे तो प्रिष्ट भिष अ कर्कोंन दोनों को करेंगे तो रखिये स्टार्टिंग में रखेंगे और वह भी जिस इसको भी गरना उससे जेश्ट इक नीचे देखे फ्रीज होगे ना अन फ्रीज करना यहां से कर देज़े नेक्स्ट कोशन प्यालते हैं फ्रीज दा कॉलम में अब फर्स्ट कॉलम है तो इसमें तो जरूरती नहीं कुछ कहीं रखने के किस तरीके से यह कहीं पर भी रखा होगा आप हुआ यह नहीं हुआ है अपना जो यह करसर है थोड़ा सा आगे लेके जाएंगे देखेंगे चेंज होगे ना एक के बाद सीधर वाइसर यह फिर इसे हम स्कॉल लेफ्राइट कर सकते है यह से ठीक है यह दिखिए यह अपका फ्रीज हो गया अच्छ इसमें और कुछ कॉस ज्यादा नहीं थे बहुत डीपली कोशन पूछे गए है जिसमें आपको बहुत ज्यादा नोलेज मिलेगी अवरेज मिकालना इस व्यारी सिंपल आप लिखिए अवरेज टैप दबाईए हरसे अपन डाम करके उसको यूज कर सकते हैं सेलेक्ट एंटर ठीक है हाइस्ट के आप कर सकते हैं मैक्स आइंड टैप प्रेस करिये ब्रैकट होता है बहुत सिंपली टैप से आपका आ जाता है अगर फोर्मूला अपटाई कर चुके है तो आप इसमें टिक है ऐसे ही मिन किया टैप प्रेस किया और इसमें आप काँट आप प्रेक्टिस करिए गाई इसकी आपको समाज में जाएगा कैसे कैसे इसके अंसर निकल रहे है एक कॉलम को लिए आप इनको भी ट्राइ कर सकते वालग-अलग ठीक है नाक्स्ट है कि नमबर अफ प्रोजेक्ट ग्रेटर दन एट कि पीछे भी मैंने आपको कराया था कि इसके अंदर हमने इसमें चूश करना है यह यह इस मेरे नंबर काउंट करईगा कंटिफित इस पूरी रेंज को अठा लेते में तो यह अगर हम greater than is equal to करेंगे तो वह 3 उठा लेगा एट को भी काउंट करेंगा इसको भी काउंट करेंगा ठीक है Sum of final marks less than or is equal to 30 को भी लेगा 27 को इन दो को लेगा बस अर इननका sum करके लिखाएगा इसकल टू समेफलिया ठीक है अब छुट टू फॉर्मूलेस आपके आत जा रहे है step by step नहीं नहीं फॉर्मूलेस इंक्रीज होता जाएंगे यह हम करेंगे लास दन का साइन यह वाला होता है ठीक है इसकल टू थर्टी थर्टी था नहीं इसको हम completely ऐसे त्वस करते हैं यह देखिया आपका फॉर्मूला यह फॉर्मूला आपका ठीक है आपका अंसर आ गया इस तरहीं जासे एक अनगारी था प्रैस करें यह बहुत है आपके शीट कंपलीट हो चुकी है इसमें कोई भी आपको डाउट है पूछना है तो कमेंट सेक्ष्ण में पूछ सकते हैं ब जितने भी को आपको शीट्स क्राए जा रही है इनके प्रपर ले अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए पाकी आपको अचिसे नो लो जमी बीपले सगी Thank you